नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम अंकुरित मूंग के पराठे बनाएंगे। अंकुरित मूंग के पराठे दो तरीके से बनाए जाते हैं। एक तो अंकुरित मूंग को पीसकर उसकी स्टफिंग बना ली जाए और भरकर पराठे बनाए जाएं। दूसरा, अंकुरित मूंग को दरदरा पीसकर आटे में मिलाकर के गूंथा जाए और फिर उसके पराठे बनाए जाएं। तो हम स्टफिंग बनाकर भरकर पराठे पहले ही बना चुके हैं। आज हम अंकुरित मूंग को पीसकर और आटे में गूंथ कर पराठे बनाएंगे। ये पराठे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं और स्वादिष्ट होने के साथ-साथ ये पराठे पौष्टिक भी होते हैं। तो आइए अंकुरित मूंग के पराठे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है, एक कप अंकुरित मूंग लिए हैं और तीन चार टेबलस्पून तेल ले लेंगे, जो कि थोड़ा सा तेल हम आटे में डालकर गूंथेंगे और पराठा सेकने के लिए। दो तीन टेबलस्पून हरा धनिया, एक पिंच हींग, एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आधा छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट या आधा इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस किया हुआ, एक चौथाई छोटी चम्मच से आधी लाल मिर्च, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटे चम्मच से कम नमक या स्वादानुसार नमक ले लेंगे। तो अंकुरित मूंग के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम अंकुरित मूंग को दरदरा पीसकर तैयार कर लेंगे। ये हमने मूंग पीसकर तैयार कर लिए हैं, थोड़े दरदरे पीसे हैं और अब हम इसे आटे में मिलाकर गूंथेंगे। और जीरा भी डाल देंगे, नमक डाल देते हैं, हींग डाल देंगे, धनिया पाउडर, हरी मिर्च, लाल मिर्च। ज़्यादा तीखा नहीं खाना हो तो लाल मिर्च मत डालिए, हरी मिर्च काफ़ी है। और अदरक पेस्ट, धनिया भी मिला देते हैं और एक चम्मच तेल डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स होने तक मिक्स कर लेंगे। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए पराठे का जैसा नॉर्मल आटा गूंथते हैं उसी तरीके का नरम आटा गूंथ कर तैयार करें। ये हमने सॉफ्ट आटा गूंथ कर तैयार कर लिया है और इतना आटा गूंथने में हमें एक चौथाई कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लगा है। और अब हम इसे ढक करके बीस मिनट के लिए रख देंगे। आटा फूल कर सेट हो जाएगा, तब हम इससे पराठे बनाएंगे।
20 मिनट हो गए हैं और हमारा आटा भी फूल कर सेट हो गया है। हाथ पर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और आटे को मसल कर चिकना कर लेंगे। और अब हम पराठे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें परोथन के लिए थोड़ा सा सूखा आटा चाहिए, वो हमने ले लिया है। तवा गरम होने रख दिया है। अब हम आटे से तोड़ करके लोई तैयार करेंगे। तो पराठे हम अपने पसंद के अनुसार छोटे या बड़े कैसे भी बना सकते हैं। तो हम ये पराठे मीडियम साइज के बना रहे हैं। एक छोटे अमरूद के बराबर हमने आटा तोड़ करके लोई बना ली है। गोल करेंगे और लोई को सूखे आटे में लपेटेंगे। पराठे को चार पाँच इंच के व्यास में गोलाई में बेल लेंगे। पराठे हम गोल बना सकते हैं, तिकोने बना सकते हैं, तो जैसे हमें पसंद हो उस तरह के हम पराठे बना लेंगे। हम ये पराठे तिकोने बना रहे हैं। तो ये हमने पराठा गोल बेल लिया। इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और चारों ओर फैलाएंगे। पराठे को आधा करते हुए मोड़ देंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालेंगे और चारों ओर फैलाएंगे और पराठे को आधा करते हुए मोड़ देंगे। यानी ये हमने तिकोनी लोई बनाकर तैयार कर ली। और अब हम इसे सूखे आटे में लपेटेंगे और पराठा पतला बेलकर तैयार करेंगे। पराठे को बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे। पराठा चकले पर चिपक रहा हो, सूखा आटा और लगा लेंगे और पराठे को थोड़ा सा पतला बेल लेंगे। ये पराठा हमने बेल कर तैयार कर लिया। तवा गरम हो गया है। तवे पर थोड़ा सा तेल डालकर चारों ओर फैला देंगे। पराठे को तवे पर डालेंगे और जब तक हमारा ये पराठा तवे पर सिकता है तब तक हम दूसरा पराठा बिल्कुल इसी तरह बेलकर तैयार करेंगे। पराठे के ऊपर की सतह का कलर थोड़ा डार्क हो गया है, पराठा नीचे से सिक गया है। पराठे को हम पलट देंगे। पराठा दूसरी सतह से भी थोड़ा सिक गया है। पराठे की पराठे की पहले सरफेस पर थोड़ा सा तेल डालेंगे और चारों ओर फैलाएंगे। पराठे को पलट देंगे।
इस ओर भी हम थोड़ा सा तेल डालकर पराठे के ऊपर चारों ओर फैलाएं। और अब हम पराठे को हल्का दबाव देते हुए मीडियम आग पर दोनों ओर अच्छी ब्राउन चित्ती आने तक सेकेंगे। पराठा दोनों ओर से गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसे हम उतारकर या तो किसी प्लेट पर रखी हुई प्याली पर रख लें या फॉइल बिछा के रख लें या खाने वाले की थाली में डायरेक्ट परोसें। पराठा अगर तवे से उतरकर खाने वाले की थाली में जाता है तो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। ये पराठे हमने सेक कर तैयार कर लिए हैं और इतने आटे में चार पराठे बनकर के तैयार हो गए हैं। अंकुरित मूंग के पराठे बनकर के तैयार हैं। बहुत ही खस्ता, बहुत ही अच्छे पराठे बने हैं। अंकुरित मूंग के पराठों को चटनी, अचार, दही, रायता या फिर अपने किसी भी मनपसंद पतली ग्रेवी वाली सब्जी के साथ में परोस सकते हैं। अंकुरित मूंग के पराठे बच्चों के टिफिन में रखिए, साथ में सॉस या मीठी चटनी या जैम रख दीजिए या फिर एक उबले हुए आलू में थोड़ा सा मसाला मिलाकर पराठे के साथ में रख दीजिए। बच्चों को बहुत पसंद आएंगे ये पराठे। आप अंकुरित मूंग के पराठे बनाइए, खाइए और अपने अनुभव NishaMadhulika डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।